हेलो एवरीवन, आज से पहले मैंने एक वीडियो बनाया था करीबन एक साल पहले कि आप अपने फॉर्मेट हो जाता है या करप्ट हो जाता है विंडोज़, तो अगर आपका hard disk फॉर्मेट करना पड़ता है कोई भी रीज़न से तो उसको कैसे आप इजीली रिकवर कर सकते हो। तो then वो एक साल पहले का सॉफ्टवेयर था, तो अब उसको हम बहुत सारा अपग्रेड आ चुका है, तो उस वीडियो पे बहुत सारा प्रॉब्लम आ रहा था, तो उन्हीं में से चार प्रॉब्लम को मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। अगर आपको इस वीडियो का डिटेल्स और भी जानना है तो उस वीडियो को जाकर देख सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो पहला देखते हैं रिकवर करने का फ्री सॉफ्टवेयर। तो फ्री सॉफ्टवेयर यही वाला है जो कि मैं अभी दिखा रहा हूँ आपको, ये आप देख सकते हो। जब आप गूगल पे सर्च करोगे आई केयर डेटा रिकवरी तो आपको कुछ ऐसा मिल जाएगा। यहाँ से आप ये चीज़ डाउनलोड कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आई केयर जो कि डेटा रिकवरी, अब यहाँ पे नीचे पढ़ सकते हो कि recovering file from S D, U S B, H D D माने hard disk with free recovery tool which much faster safe totally free within one G B. अब जो आपका है कि अपग्रेड कर दिया, बहुत ज़्यादा जब अच्छा रिस्पॉन्स रहता है सॉफ्टवेयर का तो वो अपडेट कर देता है, अपग्रेड कर देता है, जो कि पेड वर्जन में ला देता है। तो अब ये पेड वर्जन में आ चुका है, लेकिन जब मैं एक साल पहले जब मैं इसको रिकवर किया था तो वो सॉफ्टवेयर मेरा में आज तक है। तो उसका क्या करूँगा ना, मैं ड्राइव में सेव करके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हो उसको। और डाउनलोड करने के बाद इजीली उसको इंस्टॉल, इंस्टॉल नहीं करना पड़ता है, एक्चुअल में डायरेक्ट वो रन कर लेता है, ठीक। तो आप वहाँ से सॉफ्टवेयर का तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया मेनली। अब मैं आपको बताता हूँ कि सेकेंड में प्रॉब्लम क्या आता है कि जैसे आपका 500 जीबी का hard disk है, ठीक है। तो जब आप इसको फॉर्मेट करोगे तो हो सकता है आपका फॉर्मेट करने से पहले चार भाग में hard disk बटा हुआ होगा, लेकिन जब आप फॉर्मेट करोगे तो एक भाग में आपको दिखेगा, ठीक। तो एक भाग में दिखेगा। तो अब यहाँ पे सवाल उठता है कि पहले मैं पार्टीशन बना लूँ या नहीं बनाऊँ। तो आप पहले, अगर आपको याद है कि मेरा चार चार सौ जी बी का hard disk ड्राइव बना हुआ था तो आप बना लो, नहीं याद है तो सिंपली आप जितना जितना का भी बनाना चाहते हैं बनाकर अब बाकी एक एक करके आप उसको रिकवर कर सकते हो ईजिली, ठीक। अब थर्ड प्रॉब्लम है कि रिकवर के बाद वीडियो और फाइल ओपन ही नहीं हो रहा है। तो अब जो अपडेट कर दिया है, अगर अभी आप मेनली जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पर से आप सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हो तो डेफिनेटली वहाँ में ये चीज़ प्रॉब्लम आएगा, क्योंकि वो एक पेड वर्जन खोजता है। अगर आप फ्री से करोगे तो वो चीज़ प्रॉब्लम आएगा। तो लिंक नीचे होगा, वो सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड कीजिए एक साल पहले वाला वर्जन और फिर इंस्टॉल करके उसको रिकवर कीजिए तो नहीं आएगा।
अब फोर्थ में आता है, बहुत अच्छा सवाल है कि कौन सा पार्टीशन सबसे पहले करे। अब कौन सा पार्टीशन मतलब क्या होता है ना कि जैसे मेरा ये एक हज़ार टी, एक हज़ार जी बी का hard disk है, ठीक है। तो यहाँ पे विंडोज़ में बना हुआ है, ये आप देख सकते हो विंडोज़ में बना हुआ है डेढ़ सौ जी बी का है और ये चार चार सौ जी बी का है। तो मैंने आज तक जो भी नोटिस किया हूँ तो आप देख सकते हो बगल में सी ड्राइव है, फिर डी ड्राइव है और फिर ई ड्राइव है। तो मैंने नोटिस किया है कि ई ड्राइव में अगर मैं रिकवर करता हूँ तो वो ईजिली रिकवर हो जाता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है। लेकिन अगर डी ड्राइव को रिकवर करता हूँ तो कुछ कुछ प्रॉब्लम आ जाता है, जैसे वीडियो फाइल और टीएमपी फाइल की वजह से होता है। वो जो आप दूसरा वीडियो है आप उसको मैं जाकर देख सकते हो, इस वीडियो में बताऊंगा तो बहुत लंबा चल जाएगा तो नहीं बताता हूँ। अब इसको मैं एक चीज़ और मैं दिखा देता हूँ कि मैंने पिछले साल कब रिकवर किया था। तो ये देख सकते हो, उसका मैं एक्चुअल में रीनेम भी नहीं चेंज किया हूँ, ये आप देख सकते हो। रि-, रिकवर डेटा 2020 सिक्सटीन, सिक्सटीन डेट था वहाँ पे और सिक्स मंथ था, ठीक है। उस तारीख को मैंने इसको रिकवर किया था, जो अभी तक फाइल है पूरा का पूरा बना हुआ है। हम इसको में कोई भी छेड़छाड़ नहीं किए, एक्चुअल में इसका रीनेम भी नहीं किए, आज कर दे नहीं रहने देते हैं। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो से कुछ नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया होगा सॉफ्टवेयर का भी और पिछले वीडियो का भी। अगर आपको डीपली में जानना है कि कैसे मैं रिकवर कर सकता हूँ तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वो वाला भी वीडियो देख लेना, आपको ईजिली रिकवर हो जाएगा। अगर अभी भी कोई प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। आपको मिनिमम मैं चार से पाँच घंटे।